फाइनली संडे आ चुका है और संडे जब भी आता है तो वीकली कैंडल क्लोजिंग की टाइम आ जाता है, वीकली क्लोजिंग का टाइम आ जाता है और वो बड़ी इंपॉर्टेंट क्लोजिंग होती है नेक्स्ट वीक। तो बिटकॉइन के प्राइस में अभी तक कुछ नहीं हो रहा है। ये वीक सिर्फ और सिर्फ पंप डंप वाला वीक रहा है और ये पंप डंप लेके आया बहुत सारे लिक्विडेशन। शुरुआत हुई थी लॉन्ग्स के लिक्विडेशन से और बीच में हमने शॉर्ट्स के भी देखे। तो इस वीक के अंदर यही उथल पुथल रही है मार्केट के अंदर। आप देखो वीकली कैंडल यहाँ पे रेड में दिख रही है और ये रेड में ही क्लोज हो सकती है। फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर पे ही क्लोजिंग इस वीक की मिल सकती है बिटकॉइन की। और कल हो सकता है नया वीक शुरू हो रहा है तो forty three thousand dollar starting में हम देख लें, फोर्टी थ्री या फोर्टी फोर थाउजेंड डॉलर के करीब भी चले जाएं, ठीक है। और जहाँ तक बिटकॉइन में कोई मोमेंटम नहीं दिख रहा है, लेकिन बहुत सारे ऐसे क्रिप्टोज हैं जो काफ़ी अच्छा पंप कर रहे हैं, जो सोए हुए थे। जैसा मैंने कहा था कि गाड़ी स्टार्ट होगी सबकी धीरे धीरे, और सबकी धीरे धीरे गाड़ी स्टार्ट हो रही है। कौन कौन से कॉइन्स पंप कर रहे हैं, कौन कौन से कॉइन्स टॉप गेनर में चल रहे हैं। कल एक अच्छा खासा मूवमेंट हुआ था, कल परसों आई थिंक वर्ल्ड कॉइन के बारे में हमने डिस्कस किया था। मिलियंस में वर्ल्ड कॉइन विड्रॉ किए गए थे और यहाँ पे फोर डॉलर, ये आप देखो कहीं ना कहीं अपने हाई की तरफ बढ़ रहा है और five point two dollar का इसका हाई है जब ये मार्केट के अंदर आया था। ये कैंडल अगर हम देखेंगे जब इसकी चौबीस जुलाई को ये मार्केट के अंदर आया था और सेंटीमेंट काफ़ी अच्छा नहीं था जब से ये आया था। आप देखो आ, आते ही इसके छः वीक यहाँ पे डाउन वाले गए थे, आते ही छः वीक, ये वीकली चार्ट है। उसके बाद जो इसकी परफॉर्मेंस दिखी है वो काफ़ी गजब की है। धीरे धीरे वन डॉलर से टू डॉलर से थ्री डॉलर और आज ये फोर डॉलर तक के भी हाई लगा चुका है। मतलब अगर मैं इसका हाई देखूं यहाँ पे फोर पॉइंट सिक्स डॉलर का हाई लगा है वर्ल्ड कॉइन का। आज का टॉप गेनर साठ परसेंट के साथ वर्ल्ड। काफ़ी टाइम से वेट कर रही थी Icp की कम्युनिटी और Icp की कम्युनिटी को अच्छा पंप यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Icp ने दो डॉलर से रेंगते रेंगते अपने लेवल ग्यारह बारह डॉलर तक के हाई लगा लिए हैं। जी हाँ, इलेवन पॉइंट नाइन्टी डॉलर का हाई लगा दिया है Icp ने। इंटरनेट कंप्यूटर एक ऐसा कॉइन जिसने गजब के ही हाई लगा रखे हैं। इसका अगर आप नया हाई देखेंगे वो काफ़ी गजब का है। लेकिन कल ये पचास परसेंट ऊपर चल रहा था, आज भी ये छब्बीस परसेंट इस टाइम पे ऊपर चल रहा है। और लेवल आज की डेट में Icp के दस डॉलर पे आ चुका, जो फाइव फोर डॉलर की रेंज चल रही थी, टू डॉलर के भी लो लगा के आया, तो उनसे अब कहीं ना कहीं बंधन टूटा है और दस से ग्यारह डॉलर की रेंज इसकी फाइनली आ चुकी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टोर्ज के बारे में। हमने अभी रिसेंटली बात किया था, कल परसों अच्छा पंप हो रहा था स्टोर्ज और आज फाइनली one point zero five dollar पे ही आ चुका है, वन पॉइंट ज़ीरो नाइन, और एक डॉलर का बैरियर हिट कर लिया। और जैसा हमने डिस्कस कहा था कि स्टोर्ज बढ़ रहा है वन डॉलर की तरफ और आप देखोगे यहाँ पे तो इस वीक काफ़ी अच्छी खासी मूवमेंट आई इस कॉइन के अंदर। ये कैंडल मैं अगर इस वीक की देखूँ तो 0.6 तक ही चला गया था और 1.09 तक आ चुका है। तो काफ़ी अच्छा खासा प्राइस सर्ज हुआ है एक वीक के अंदर स्टोर्ज। तो कितने सारे सोए हुए कॉइन्स हैं जिनको पंख लग रहे हैं और वो है के डी ए। के डी ए भी काफ़ी टाइम से सोया हुआ था, अगर आप देखोगे बिल्कुल नीचे रेंग रहा है। Nine to nine point six dollar का हाई है और ज़ीरो पॉइंट फोर का इसका लो है, ज़ीरो पॉइंट सेवन पे चल रहा है और जल्दी ये भी आपको वन डॉलर टू डॉलर के लेवल दिखा सकता है क्योंकि गाड़ी स्टार्ट ज़रूर हो गई है के डी ए की और आज ये भी हमको टॉप गेनर में देखने को मिल रहा है तेरह परसेंट के साथ। नेक्स्ट अपडेट है shiba Inu को लेके। Shiba Inu फाइनली गाड़ी स्टार्ट हो गई shiba Inu की भी और 10 परसेंट उसके बाद फिर से 10 परसेंट, थोड़ा शांत रहा कुछ दिन के लिए। आज बैरियर 0.4 टाइम 0 1195 के ऊपर आ चुके हैं। ये वो लेवल हैं जो पाँच महीने पहले अगस्त मंथ के अंदर, चार महीने पहले अगस्त मंथ के अंदर यहाँ पे लेवल दिखाए थे। और आप देखो वीकली चार्ट पे अगर हम चले, क्योंकि हम वहाँ से सीधा गिरे थे, ये था वो वीकली चार्ट जब Shiba Inu शिबेरियम आने से पहले यहाँ तक पहुँच गया था, फिर वापस कुछ हफ्ते नीचे गिरे, नीचे रेंज के आए और वापस यू टर्न लिया और वापस आज उसी रेंज में आ चुके हैं जहाँ से गिरे थे, वापस आ गए। लेकिन चार महीने का टाइम ज़रूर लग गया, एक मौका ज़रूर दे दिया Shiba Inu ने। अब ये मौका लास्ट एंड फाइनल मौका हो सकता है। ग्यारह परसेंट Shiba Inu ऊपर चल रहा है और Shiba Inu ने हाई लगाया है zero point four time zero eleven ninety five के, zero point five time zero nine four six का लो है, पाँच जीरो से चार जीरो आ चुकी हैं और टेन नाइन्टी थ्री पे चल रहा है। थोड़ा बंधन तोड़ना पड़ेगा, थोड़ा और ऊपर जाना पड़ेगा क्योंकि अगर नीचे आए तो पाँच जीरो ऐड ना हो, है ना। और अब कभी भी कुछ भी हो सकता है, सौ से दो सौ परसेंट की रैली भी Shiba Inu की जल्दी हम देख पाएंगे। और एक बड़ा पंप कहीं ना कहीं लोड हो रहा है Shiba Inu के अंदर, क्योंकि अगर मैं मंथली चार्ट पे चलूँ या तो दिसंबर में ही देखने को मिल जाएगा या फिर जनवरी 2024 के अंदर। ये कैंडल कहीं ना कहीं गेम चेंज करेगी Shiba Inu के लिए, जो इस मंथ आप देख रहे हो, ठीक है। तो बिल्कुल यही Shiba Inu की खासियत है कि थोड़ा सा पंप आ जाए तो Twitter भी हिलने लग जाता है, एक्स भी हिलने लग जाता है। और क्या क्यों हिलने लग जाता है, क्योंकि अगर आप देखोगे Shiba Inu यहाँ पे ट्रेंड करता हुआ और सिर्फ 11-12 परसेंट की रैली है, ऑलरेडी 20 तक भी गया। क्यों? क्योंकि 1194 का हाई लगाया है और हो सकता है 0.4 टाइम 0 यहाँ पे जो लेवल हम वेट कर रहे हैं 2 का या 3 का, वो आपको जल्दी अब देखने को मिल जाए। तो एक्स के ऊपर भी ट्रेंड हो रहा है Shiba Inu इस टाइम। नेक्स्ट हम बात करेंगे Shiba Inu की बर्निंग को लेके, क्या कुछ हो रहा है। और आप यहाँ पे अगर नंबर देखोगे तो काफ़ी बड़ा और काफ़ी बड़ा ग्रीन नंबर है 7.7 मिलियन का। ठीक ऐसा ही नज़ारा हम कुछ दिन पहले भी देख चुके हैं। 7.7 मिलियन यहाँ पे जो है फिर से आ, 7 मिलियन नहीं है, 7 लाख है, seven lakh seventy nine thousand, यानी तकरीबन तकरीबन यहाँ पे आप लगा लीजिए। इतना भयंकर बर्न रेट बढ़ा क्यों? क्योंकि पिछले 24 घंटे में 8.6 बिलियन टोकन बर्न हुए हैं फिर से।
8.3 एक बार पहले हुए थे जब 7 मिलियन तक पहुंच गया था बर्न रेट, अभी seven lakh seventy nine thousand percent burn rate बढ़ा है बिकॉज ऑफ, क्योंकि 8.6 बिलियन टोकन फिर से बर्न हुए हैं shiba Inu के। तो ये बड़े बड़े नंबर, ये कुछ जो जो हलचल चल रही है ये shiba Inu के लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बड़ा इंडिकेशन यहाँ पे दे रही है। तो 2024 एक बड़ा ईयर हो सकता है, क्यों? क्योंकि बिटकॉइन के स्पॉट ईटीएफ के अप्रूवल मिल सकते हैं। और गोल्डमैन सैक का यहाँ पे कहना है कि don't expect immediate BTC spike after spot bitcoin ETF approval. बिल्कुल ये बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना पड़ेगा। अभी एक फेक न्यूज़ आई थी जब बिटकॉइन तीस हज़ार पे हिट हो गया था, फेक न्यूज़ थी बिटकॉइन स्पॉट ईटीएफ के अप्रूवल की। अब वैसा ही ठीक नज़ारा वैसा ही दोबारा देखने को मिल जाए, क्योंकि मार्केट में गेम भी होते हैं, है ना। तो मार्केट एक क्विक गेम कर सकता है, क्योंकि सबकी पोजीशंस क्या रहेंगी, लॉन्ग की रहेंगी, जैसे अप्रूवल मिलेगा तो उनको लिक्विडेट करने के लिए कुछ टाइम तक बिटकॉइन डाउन भी जा सकता है और डंप का सिनेरियो भी दिखेगा, वो भी एक गेम ही होगा, जैसे डंप का सिनेरियो दिखेगा एक गेम से ही दिखेगा। तो मार्केट में तो हमेशा उल्टे गेम होते हैं, तो उसी गेम से आपको बचना है। और गोल्डमैन सैक भी यही कह रहा है, कोई ज़्यादा एक्सपेक्ट मत कीजिए कि अप्रूवल मिलते ही बिटकॉइन स्पाइक करेगा, पंप करेगा। Last and final update BlackRock को लेके है। फिडेलिटी हो, ब्लैक रॉक हो, इन सब ने बहुत मीटिंग की कोशिश की है एसईसी से कि डिस्कस किया जाए स्पॉट ईटीएफ के बारे में, लेकिन सब मीटिंग होल्ड पे कर दी। एसईसी ने कोई डिस्कशन किया ही नहीं है। BlackRock meet four times with SEC to discuss spot bitcoin ETF application. Four meetings यहाँ पे, अब देखो ज़रूरत फोर मीटिंग्स की पड़ी क्यों? क्योंकि मीटिंग को मीटिंग को होल्ड पे डाला तभी चार बार की ज़रूरत पड़ी और कोई मीटिंग नहीं हुई है, कोई डिस्कशन नहीं हुआ है। जो होगा 2024 में होगा, ठीक है। तो ये सब अभी तक स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ का हाल रहा है। तो आज की इस वीडियो को करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, वो बहुत ज़रूरी होती है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।